बात अगर हिंदी सिनेमा की खूबसूरत और दिग्गज अभिनेत्री की है तो एवरग्रीन एक्ट्रेस मुमताज को कैसे भूला जा सकता है। अपनी दमदार अदाकारी के दम पर अभिनेत्री ने इंडस्ट्री में अपनी अलग पहचान बनाई। मुमताज अपने समय की मशहूर अदाकारों में से एक है। उन्होंने राजेश खन्ना से लेकर शम्मी कपूर और दारा सिंह के साथ पर्दे पर अभिनय किया। हालांकि अब वो पर्दे से दूर है और अपनी पर्सनल लाइफ में बिजी है। Bollywoodactress मुमताज की आखिरी फिल्म आईना थी, जो 1977 में रिलीज़ हुई। मुमताज का जन्म 31 July 1947 को हुआ। मुमताज के पिता का नाम अब्दुल सलीम अक्सरी और मां का नाम हबीब आगा था। जब एक्ट्रेस का जन्म हुआ उसके एक साल बाद उनका तलाक हुआ था। मुमताज फिल्मी बैकग्राउंड से आती है। एक्ट्रेस की मां और चाचा भी फिल्मों में जूनियर आर्टिस्ट के तौर पर काम करते थे। शुरुआती दिनों में उन्होंने फिल्मों में कुछ छोटे मोटे रोल किए। उन दिनों इंडस्ट्री का कोई भी एक्टर उनके साथ काम नहीं करना चाहता था। काफ़ी संघर्ष के बाद मुमताज को पहली बार दारा सिंह की फिल्म फौलाद में लीड एक्ट्रेस के रूप में मौका मिला था। फिर क्या था, पर्दे पर दोनों की जोड़ी छा गई और उसके बाद अभिनेत्री ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। इस फिल्म के बाद उन्होंने दारा सिंह के साथ 16 फिल्में की, जिसमें से 12 बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई। अपने करियर के दौरान मुमताज ने हिंदी सिनेमा के दिग्गज अभिनेता राजेश खन्ना के साथ काम किया। दोनों की जोड़ी बहुत हिट रही और इनके फिल्मों को काफ़ी पसंद किया जाता था। दोनों कलाकारों के साथ Do Raaste, Sachaa Jhutha, अपनी कसम, दुश्मन, रोटी जैसी बेहतरीन फिल्मों में दोनों ने काम किया। करियर को आगे बढ़ाने में दारा सिंह का बहुत बड़ा हाथ है, ऐसा उन्होंने कहा। उन्होंने इस श्रेय को अभिनेता को देते हुए कहा था कि उनके साथ काम करने की वजह से मुझे अच्छी फिल्में मिलने लगी। उन्होंने बताया था कि जब मैं मशहूर हुई तब मेरे साथ वो सभी सितारे काम करना चाहते थे जिन्होंने पहले मेरे साथ काम करने से मना कर दिया था। इस लिस्ट में शम्मी कपूर, संजीव कपूर, जितेंद्र और देवानंद का नाम भी शामिल है। मुमताज बला की खूबसूरत है, उसकी सुंदरता के दीवाने आज भी है, मगर उस दौर में उनके लाखों दीवाने थे, जिसमें राजेश खन्ना, शम्मी कपूर जैसे अभिनेताओं का नाम शामिल है। अभिनेता शम्मी कपूर तो उनके इश्क में इस कदर घायल थे कि एक्टर उनसे शादी करना चाहते थे। दोनों का रिश्ता काफ़ी परवान चढ़ा था, मगर दोनों का रिश्ता शादी के मंडप तक नहीं पहुंच सका, क्योंकि शम्मी कपूर की शर्त थी शादी के बाद मुमताज़ फिल्मों में काम नहीं करेगी और वह एक्टर्स को मंजूर नहीं था। शम्मी कपूर का प्रपोजल ठुकरा कर मुमताज़ ने की थी Mayur से शादी। आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे, और गोरे रंग पर ना इतना गुमान कर, बिंदिया चमकेगी, ये रेशमी जुल्फे जैसे तमाम हिट गानों में फितर हुई Bollywoodactress Mumtaz 77 साल की हो चुकी है।
एक्ट्रेस मुमताज की छोटी बहन मल्लिका, जो कि वो भी एक्ट्रेस है, उनकी शादी पहलवान और भारतीय actor रंधावा से हुई। वह दारा सिंह के छोटे भाई है। मुमताज़ को शम्मी कपूर ने शादी के लिए प्रपोज किया। एक्ट्रेस ने बताया था कि एक्ट्रेस ने उनसे सीधा ही कह दिया उन्हें शादी करनी है। तब मुमताज़ सत्रह साल की थी और उस वक्त एक्ट्रेस ने प्रपोजल रिजेक्ट कर दिया था। एक्ट्रेस मुमताज़ के पति का नाम Mayur Madhvani है। इनसे इनकी शादी 1974 में हुई। पेशे से वह एक बिजनेसमैन है। मुमताज़ के पति Mayur अमेरिका में एक लड़की से अफेयर कर बैठे थे। जब इसका पता एक्ट्रेस को हुआ, Mayur ने कहा कि वह उनसे ही प्यार करते हैं, वह एक्ट्रेस को कभी नहीं छोड़ेंगे। पहले थोड़ी अनबन हुई, लेकिन आज भी ये दोनों साथ में हैं। मुमताज़ की दो बेटियां हैं, एक का नाम Tanya Madhwani और दूसरी का Natasha Madhwani है। मुमताज़ की बेटी Tanya Madhwani की शादी साल 2015 में लंदन के मार्को सिलिया से हुई है। उनके भी दो बच्चे हैं। मुमताज़ की दूसरी बेटी Natasha Madhwani की शादी actor फिरोज खान के बेटे फरदीन खान से 2005 में हुई। इनके भी दो बच्चे हैं, लेकिन अब ये 18 साल बाद अलग हो रहे हैं। बता दें कि मुमताज़ ने साल 1958 में बॉलीवुड से डेब्यू किया था। उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 11 साल की थी। मुमताज़ उस समय की बड़ी स्टार थी। राजेश और मुमताज़ उस समय पॉपुलर ऑन स्क्रीन कपल थे। मुमताज़ ने हालांकि फिर ब्रेक ले लिया और 13 साल बाद 1990 में फिल्म आंधिया से कमबैक किया, लेकिन इसके बाद मुमताज़ ने फिर एक्टिंग छोड़ दी। मुमताज़ ने बताया, आदमियों के लिए अफेयर करना आसान है। मेरे पति का भी एक अफेयर था। मैं उनकी रिस्पेक्ट करती हूँ क्योंकि उन्होंने खुद मुझे इस बारे में बताया था। उन्हें बताया था कि यूएस में उन्हें एक लड़की पसंद आई थी, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि मुमताज़, तुम मेरी पत्नी हो, मैं तुमसे प्यार करता हूँ और करता रहूँगा, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ने वाला। हालांकि आज वो हमारे लिए भूली हुई कहानी है। माफ़ तो ज़िंदगी में एक बार खुदा भी करता है। मैं रानी की तरह रह रही हूँ। मेरे पति ने कभी भी किसी चीज़ को लेकर मुझे कोई दिक्कत नहीं आने दी। मैं खुशनसीब हूँ कि मेरे पति मुझे इतना प्यार करते हैं। अगर मैं थोड़ा भी बीमार हो जाती हूँ तो हंगामा खड़ा कर जाता है। हाल ही में मुमताज़ अस्पताल में भर्ती हुई थी। जब उनकी तबीयत बिगड़ी वह हफ्ते भर के लिए अस्पताल में थी। मुमताज़ ने बताया था कि उन्हें अस्पताल में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा।